नमस्कार, स्वागत करती है भगवती आपका अपने चैनल Bhagsbharti पर, जहाँ होती हैं बातें ब्यूटी, फैशन और होम से जुड़ी हुई, और होम से ही जुड़ी हुई बात हम आज करने जा रहे हैं इसमें। कुछ समय पहले मैंने लिया Voltas Beko eight place table top dishwasher. तो आज के वीडियो में जो है उसी के बारे में बात करेंगे। बात करेंगे उसके परचेज़ और अनबॉक्सिंग की, रिक्वायरमेंट्स और installation की, असेंशियल्स क्या-क्या सामान उसे इस्तेमाल करने के लिए चाहिए होता है उसके बारे में, उसमें बर्तन किस तरह से लगाए जाएँ इस बारे में, और उसे किस तरह से हम स्टार्ट करते हैं और वो कैसे वर्क करता है उस बारे में, और साथ में जो है उसे इस्तेमाल करते हुए मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा उसके बारे में एक छोटा सा review होगा एंड में। तो सबसे पहले बात करते हैं परचेज़ एंड अनबॉक्सिंग की। तो इस तरह के पैकेज में ये आया और मैंने इसे अमेज़ोन से लिया और इस पे जो मार्क प्राइस था वो पच्चीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये था, जबकि कुछ डिस्काउंट्स और जो भी सेल वगैरह चल रही थी उसके चलते मुझे अठारह हज़ार चार सौ नब्बे का ये dish washer पड़ा। इसकी बॉडी जो है वो स्टेनलेस स्टील की बनी हुई है। तो it is 50 by 55 by 59.5 centimetre इसकी जो डायमेंशंस है, और वो बॉक्स से बाहर निकलने के बाद इस तरह का दिखता है। सिल्वर कलर है ये और स्टेनलेस स्टील की बॉडी है जैसा कि मैंने कहा, और टेबल टॉप dish washer है। तो इसे इस तरह से जैसे मैंने स्लैब के ऊपर रखा हुआ है तो इस तरह से स्लैब के ऊपर प्लेस किया जा सकता है। तो चलिए अब बात करते हैं इसके installation की, और इसके installation के लिए हमें क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ सकती है आ, उसकी। तो सबसे पहले तो मुझे इसके लिए ज़रूरत पड़ी ये इस तरह के एक अडेप्टर की, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। और ये अडेप्टर जो है आप मार्केट से भी ले सकते हैं, पर क्योंकि जो लोग इसे इंस्टॉल करने आए थे उनके पास था तो मैंने उन्हीं से ले लिया, और इसके लिए मुझे दो सौ रुपये करीब जो है वो एक्स्ट्रा पे करने पड़े। तो इसके थ्रू जो है इसे वाटर सोर्स से कनेक्ट किया गया। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो आ, पानी की लाइन है ये बेसिकली Geyser के लिए आ, थी। तो Geyser मैंने कभी इंस्टॉल नहीं करवाया, और इसी लाइन से जो है मैंने आरओ के लिए जो उसकी water inlet pipe है वो भी इसी लाइन से ली हुई है, यहीं से ली हुई है। और यहीं पर अडेप्टर लगाकर जो है dish washer के लिए भी जो है जो water inlet pipe थी उसका कनेक्शन लिया गया। और दूसरी रिक्वायरमेंट ये है कि एक पावर पॉइंट वहाँ पर होना चाहिए, क्योंकि इसके लिए पावर पॉइंट बहुत ज़रूरी है। इसके बैक साइड में आप देख सकते हैं दो जो है पाइप्स हैं, जिनमें से कि एक drainage pipe है और एक जो है water inlet pipe है, और उसके अलावा जो है एक इलेक्ट्रिक कॉर्ड है जिसमें कि प्लग लगा हुआ है और जिसके थ्रू आप इसे प्लग इन कर सकते हैं पावर पॉइंट से। टेबल टॉप dishwasher है तो इसे जो है हम कहीं पर ऊपर प्लेस कर सकते हैं, तो इसलिए जो है इसे जनरली जो है हम sink के पास में प्लेस करते हैं ताकि जो इसकी drainage pipe है वहाँ से इजीली पानी जो है बाहर निकल सके और sink के थ्रू जो है वो ड्रेन आउट हो जाए। चलिए बात करते हैं एसेंशियल्स की, उन चीज़ों की जिनकी कि हमें ज़रूरत पड़ेगी मशीन को जो है dish washer को रन करने के लिए, बर्तनों को अच्छे से साफ़ करने के लिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सॉल्ट की, और सॉल्ट जो है इस तरह से इसमें ऐड किया जाएगा यहाँ पर। और जब फर्स्ट टाइम इन्होंने ऐड किया था सॉल्ट तो installation के लिए जो लोग आए थे वो ऐड करके गए और पूरा एक किलो सॉल्ट इसमें ऐड किया और उसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते रहे उसे एडजस्ट करने के लिए। और सॉल्ट की ज़रूरत हमें तब पड़ती है अगर पानी जो है हमारे यहाँ जो पानी आ रहा है वो हार्ड वाटर है तो। अगर आपके यहाँ सॉफ्ट वाटर आता है तो आपको सॉल्ट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर आप सॉल्ट यूज़ नहीं करते और पानी हार्ड है तो फिर जो है बर्तनों में जब साफ़ हो जाते हैं उसके बाद जो है उनमें एक वाइट कलर का पाउडरी सब्सटेंस रह जाता है। तो उसे अवॉइड करने के लिए ज़रूरी है कि अगर आपके इधर पानी हार्ड है तो हार्ड वाटर आता है तो आप सॉल्ट ऐड करें। सॉल्ट के बाद हम बात कर रहे हैं डिटर्जेंट की। डिटर्जेंट ऐड करने के लिए जो है इसमें जो छोटा सा बॉक्स बना होता है इसमें आप डिटर्जेंट ऐड कर सकते हैं। स्टार्टिंग में जब मुझे अंदाज़ा नहीं था तो फिर मैं जो ये कैबिन छोटा सा बॉक्स बना हुआ है ना इसको पूरा फुल कर देती थी डिटर्जेंट से। पर धीरे धीरे मुझे अपनी एक्सपीरियंस से अंदाज़ा हुआ कि इसमें अगर मैं दो स्पून्स जो है डिटर्जेंट डालती हूँ तो काफ़ी होता है, सफिशेंट होता है। जैसे आप देख सकते हैं अभी ये जो डिब्बी है ये पूरी फुल नहीं है और जबकि मशीन में मैं जनरली जो है पूरा बर्तन जो है पूरी उसकी कैपेसिटी उसकी यूज़ करती हूँ बर्तनों की जितनी होनी चाहिए, तो उसमें मुझे इतना डिटर्जेंट जो है सफिशेंट रहता है। उसके बाद जो है अब ये जो तीसरी चीज़ है जो इसमें ऐड करनी होती है वो है रिंसेड। रिंसेड के लिए जो छोटा सा कैबिन बना हुआ है इसके लिए अलग से अपनी जगह बनी हुई है, यहाँ पर हम रिंसेड डालते हैं और रिंसेड का मेन फंक्शन है ये रिंसिंग में हेल्प करता है उसको बर्तनों को जो है और उनको थोड़ी चमक जो है उसमें ऐड करता है। अब बर्तनों को मशीन में जो है हम किस तरह से अरेंज कर सकते हैं, तो इसमें जो है दो खाने बने हुए हैं, एक जो है ऊपर का खाना है और एक नीचे का खाना है। ऊपर के खाने में इस तरह से जो है स्पून्स, ग्लासेस और छोटे बर्तन आ सकते हैं, इसकी हाइट ज़्यादा नहीं है। और इसमें इस तरह से एक ये जो है एडजस्टेबल स्लॉट है और जहाँ पर कि जो है जिसे आप थोड़ा ऊपर करके उसके नीचे कुछ और स्पून्स और कुछ इस तरह से बर्तन जो है अरेंज कर सकते हैं और उसके ऊपर फिर जो है उसे क्लोज़ करने के बाद और बर्तन लगाए जा सकते हैं। और नीचे का जो इसका कैबिन है, नीचे का जो खाना है उसमें थोड़े बड़े बर्तन रखे जा सकते हैं। साइड में जो है स्लॉट्स बने हैं प्लेट्स रखने के लिए और उसमें जो है आप थोड़े से बड़े बर्तन अरेंज कर सकते हैं। और देखिए इस तरह से जो गंदा बर्तन है ना वो भी जब हम इसमें डालते हैं तो बिल्कुल साफ़ होकर बाहर निकलता है। पर इसमें जब हम बर्तन लगाते हैं ना तो एक चीज़ ध्यान देने की है कि जो है इसमें सिर्फ स्टील और जो कांच के बर्तन हैं वो सही रहते हैं और कांच के बर्तन में भी जो dish washer सेफ़ बर्तन जो हैं उनको यूज़ करना चाहिए कांच और प्लास्टिक में जो है। अदरवाइज़ अगर आप एल्यूमिनियम के बर्तन यूज़ करते हैं ना तो वो जो है इसमें काले पड़ सकते हैं। जैसे क्योंकि इसमें पानी जो है जब ये सफाई करता है तो पानी जो है साठ से सत्तर डिग्री सेल्सियस के बीच पानी का टेम्परेचर रहता है, पानी का डिटर्जेंट का जो है इसके अंदर टेम्परेचर रहता है। तो ऐसे टेम्परेचर में एल्यूमिनियम जनरली जो है वो आ, काला पड़ जाता है। तो इसलिए एल्यूमिनियम के बर्तन इसमें आप यूज़ नहीं कर सकते हैं, करेंगे तो काले पड़ जाएंगे। और उसके अलावा जो है जो वुडन आइटम्स हैं वो इसमें आप साफ़ नहीं कर सकते हैं।
मशीन को स्टार्ट करने के लिए मेन स्विच आप इसका ऑन करेंगे और उसके बाद जो है यहाँ पर कुछ सेटिंग्स दी हुई हैं और उन सेटिंग्स के अकॉर्डिंग जो है आप प्रोग्राम सेट करेंगे। जैसे आप washing मशीन में करते हैं ना कुछ इस तरह से। देखिए पावर का बटन आपने प्रेस किया इसका, उसके बाद जो है ये मेरा मेरा जनरली जो है वो इको पर जो है सेट रहता है तो तीन घंटा पाँच मिनट का टाइम लेता है इको पर वो सफाई करने में। और ये रिंसेड शो करता है, अगर रिंसेड नहीं है तो ये लाइट देगा और मैं, मुझे सॉल्ट की ज़रूरत नहीं पड़ती है तो इसलिए ये सॉल्ट में रेड शो कर रहा है क्योंकि मैंने इसमें सॉल्ट नहीं डाला है। और प्रोग्राम देखिए आप इस तरह से चेंज कर सकते हैं, ये पी को प्रेस करते हैं तो ये अलग अलग तरह के प्रोग्राम सेलेक्ट करता है और यहाँ पर उनकी ड्यूरेशन दिखाता है कि उस प्रोग्राम में कितना टाइम लगेगा। तो आ, ये इसकी सेटिंग्स है, आप जहाँ पर भी इसको सेट करते हैं उसके बाद जो है आप ये प्रेस करते हैं, इस बटन को भी यहाँ पे प्रेस करते हैं तो आ, आपकी मशीन जो है वो स्टार्ट हो जाती है। बर्तन जब इसमें से धुल कर निकलते हैं ना तो आ, मतलब बहुत अच्छे चमकदार बर्तन होते हैं, बहुत साफ़ होते हैं। थोड़ा सा ये ध्यान ध्यान देना होगा कि जब आप इसको लोड कर रहे हो तो बर्तन बहुत ज़्यादा ओवरलैप ना करें। थोड़ी बहुत ओवरलैपिंग चलती है पर उनके अंदर जो है पानी घुसने और निकलने की जगह होनी चाहिए। ये देखिए बर्तन कितने अच्छे से साफ़ हो गए हैं। आपने बिफोर वॉश भी देखा था, आफ्टर वॉश आप देख रहे हैं, तो अच्छी उनमें चमक आ गई है और बिल्कुल अच्छी तरह से साफ़ हो गए हैं। एक चीज़ और ध्यान रखने की है कि इसमें जो डिटर्जेंट है वो कोई भी डिटर्जेंट आप यूज़ नहीं कर सकते हैं। इसके लिए अलग से जो है ये डिटर्जेंट, रिंस एड और ये सॉल्ट आते हैं। और कुछ कंपनीज़ हैं अलग अलग, जैसे मैंने जो यूज़ किया है प्रोडक्ट में जो है आईएफबी का यूज़ कर रही हूँ। और अलावा जो है इसमें जहाँ पर रिंसेट के लिए जगह बनी हुई है और सॉल्ट के लिए जगह बनी है, वहीं पर एक छोटा सा स्लॉट और दिया हुआ है वो टैबलेट के लिए। तो जो लोग टैबलेट यूज़ करना चाहते हैं, tablet is a combination of all these three. फिर आपको ये अलग अलग चीज़ें नहीं डालनी पड़ती हैं और टैबलेट से ही आपका जो है वो आ, सारा काम हो जाता है। जनरली मैं इसे रात को ऑपरेट करती हूँ क्योंकि मैं इसे इको पर रखती हूँ। इको में जो है इलेक्ट्रिसिटी और वाटर कंजम्पशन जो है बाकी जो इसके मोड हैं, बाकी जो प्रोग्राम्स हैं उनके कंपैरिजन में कम होता है। तो इसे रात को मैं इको मोड में रख देती हूँ और इसे ऑन करके हम सो जाते हैं और सुबह जो है बिल्कुल अच्छे साफ़ सुथरे चमचमाते हुए बर्तन मिलते हैं। और अब बारी review की। तो आ, जैसा कि आप देख सकते हैं ये बर्तन बहुत अच्छे साफ़ करता है और बिल्कुल चमचमाते हुए बर्तन निकल कर आते हैं इसमें से बाहर। तो I am तो totally satisfied with this product. And आज के टाइम में स्पेशली लॉकडाउन पीरियड में जबकि हम डोमेस्टिक हेल्प वगैरह यूज़ नहीं कर रहे हैं तो ये बहुत ही काम की चीज़ है। मतलब I must say that it's a must have for every household. Voltas Beko eight place table top dishwasher, इसके लिए जो जहाँ से मैंने लिया है, मैंने अमेज़ोन से लिया था जैसा मैंने बताया, तो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप चेक कर सकते हैं वहाँ से। और अगर आप कोई dishwasher यूज़ कर रहे हैं तो कमेंट्स के थ्रू बताइए कि आप उसकी वर्किंग से कितने सेटिस्फाइड हैं और वो इससे कितना बेहतर है या आपको लगता है कि जो है इसमें कुछ लैकिंग है या उसमें कुछ लैकिंग है तो वो आप उसमें शेयर कर सकते हैं। इससे बाकी लोगों को अगर कोई इसे ख़रीदने के बारे में जो है प्लान कर रहा होगा तो उसे आसानी होगी, हेल्प मिलेगी। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो फिर इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Bhagsbharti को ऐसे ही और काम के वीडियोस के लिए। आप खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Bye bye and take very good care of yourself. नमस्कार।